राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी एनआईए ने शुक्रवार 12 अप्रैल को रामेश्वरम कैफे ब्लास्ट मामले में दो फरार आरोपियों को पश्चिम बंगाल में कोलकाता के पास गिरफ्तार कर लिया है। एक मार्च को बैंगलोर कैफे में हुए विस्फोट में नौ लोग घायल हो गए थे। इन आतंकियों की पहचान मुसाफिर हुसैन शाहिद और अब्दुल मदीन ताहा के रूप में हुई है। एनआईए के एक प्रवक्ता ने कहा, रामेश्वरम कैफे विस्फोट मामले में फरार अब्दुल मतीन ताहा और मुसाफिर हुसैन शाहिद का कोलकाता के पास उनके ठिकाने का पता लगाया गया और एनआईए की टीम ने उन्हें पकड़ लिया। 12 अप्रैल के सुबह एनआईए कोलकाता के पास फरार आरोपियों का पता लगाने में सफल रही, जहां वे झूठी पहचान के तहत छिपे हुए थे।